Good morning to all. Please subscribe the channel and press the bell icon for more video updates. Today is 14 December of 2020 and it's a Monday today. चलिए आज एनालिसिस शुरू करने से पहले कुछ क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, आप उनका जवाब कमेंट सेक्शन में दें। इससे पहला क्वेश्चन आता है, आर्टिकल 253 क्या डिफाइन करता है? आर्टिकल 253 क्या डिफाइन करता है, यह आपको कमेंट सेक्शन में बताना है आर्टिकल 253 के बारे में। दूसरा क्वेश्चन आता है, आर्टिकल 21 क्या डिफाइन करता है? आर्टिकल 21 क्या डिफाइन करता है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। इन दोनों क्वेश्चंस का जवाब आप कमेंट सेक्शन में दें। साथ ही साथ एनालिसिस से रिलेटेड कोई डाउट हो वो भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या कोई वर्ड समझ में ना आए वो भी आप कमेंट सेक्शन मार्क करके आप पूछ सकते हैं हमसे। चलिए उससे पहले एनालिसिस शुरू करने से पहले आप हमारे Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्वेश्चन आर 247 या इस लोगों के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, या तो डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा एक link subscribe the Telegram channel, उसको भी क्लिक करके आप Telegram चैनल हमारे सब्सक्राइब कर सकते हैं। या तो कमेंट सेक्शन में एक कमेंट पिन होगा जिसमें सब्सक्राइब द Telegram चैनल होगा, उसको भी आप क्लिक करके इस Telegram चैनल में आ जाएंगे, जहां पर आपको सारे एनालिसिस से रिलेटेड नोट्स मिल जाएंगे। जो हम लोग बात करते हैं एनालिसिस की, वो पूरे के पूरे एनालिसिस हर पॉइंट से रिलेटेड नोट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। साथ ही साथ एनालिसिस को हम लोग करते वक्त जो जो पॉइंट्स की देखते हैं वो सारे पॉइंट्स यहाँ पे हैं, और कोई रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन हो या कुछ हो इन्फॉर्मेशन जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी। साथ ही साथ आंसर की आपको मिलती जाएगी, जैसे कल था upsc का पेपर, उसकी आंसर की पेपर 1 पेपर 2 की आपको यहाँ पे मिल जाएगी। साथ ही साथ उनके पेपर्स भी आपको मिलते रहेंगे यहाँ पे। चलिए एनालिसिस शुरू करते हैं, पहली न्यूज़ देखते हैं। आज की पहली न्यूज़ आती है, stop from going to Delhi, farmers block Jaipur highway. क्या कहते हैं कि जब जो फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे थे वो जब दिल्ली की तरफ बढ़ने लगे तो उनको क्या कहते हैं स्टॉप कर दिया गया पुलिस के द्वारा, तो उसमें उन्होंने जयपुर हाईवे को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया है। Leaders to hold hunger strike at various site today. आज कई साइट्स पर क्या कहते हैं जो ब्लॉक जहाँ पे ब्लॉक हुआ है अलग अलग जगह पे जो लीडर्स जहाँ जहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं अलग अलग एरिया में, तो वहाँ पे आज हंगर स्ट्राइक्स पे सब जाएंगे, ऐसे इसमें बात की गई है। इसमें वही बात की गई कि हंड्रेड्स ऑफ फार्मर जो राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और सेवरल अदर स्टेट से जो आए हैं, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात से, वो सब दिल्ली जयपुर हाईवे पे क्या कहते हैं प्रोटेस्ट कर रहे हैं। उन्होंने पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया है क्या कहते हैं हाईवे को, और क्या कहते हैं जब वो दिल्ली की तरफ जा रहे थे तो उनको ब्लॉक कर दिया गया पुलिस के द्वारा, हरियाणा पुलिस के द्वारा बॉर्डर पे, राजस्थान बॉर्डर पे, जिससे वो दिल्ली की तरफ ना जा पाए। तो जिस पर उन्होंने वहीं पे जयपुर हाईवे पूरी तरह से ब्लॉक करके प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया।
ये क्या कहते हैं, जो प्रोटेस्ट है ये लेड किया गया नर्मदा बचाओ आंदोलन की जो मेधा पाटकर थी और स्वराज इंडिया नेशनल प्रेसिडेंट जो है योगेंद्र यादव, उनके द्वारा भी ये लेड कल किया गया। और भी कई फार्मर्स यूनियन के हेड थे, जैसे जो संयुक्त किसान मोर्चा है उनके जो joint front of farmer union है उसके जो लीडर हैं वो भी वहाँ पे प्रोटेस्ट पे थे। तो प्रोटेस्ट काफ़ी बड़ा होते जा रहा है। सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ रिजल्ट इसका निकालना चाहिए, कंक्लूजन निकालना चाहिए कि इसको कैसे कंट्रोल किया जाए। तभी इस तरह के जो क्या कहते हैं फार्मर्स, जो फार्मर्स की दिक्कत है उसको समझें और उसका सॉल्यूशन ढूंढें, ना कि उसको ख़त्म क्या कहते हैं ब्लॉक करके सिर्फ दिल्ली जाने से रोका जाए। क्योंकि अगर वो दिल्ली नहीं गए तो बाकी जगह भी जाके वो लोग ब्लॉक कर सकते हैं, जिससे दिक्कतें बढ़ सकती हैं। तो कहते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट को एक परफेक्ट सॉल्यूशन इसका निकालना चाहिए कि फार्मर्स क्या चाहते हैं और उसको कैसे उनको अचीव कराया जाए, वो ज़्यादा ज़रूरी है इस वक्त। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ आती है now explore Kaziranga on boats and bicycles, कि only jumbo jeep safaris in core habitat, कि पहले जो जंबो और जीप सफारीज होती थी उनको ही सिर्फ कोर हैबिटेट में जाने के लिए परमिशन थी, लेकिन अब जो ये बाईसाइकिल और बोट्स में भी आप काजीरंगा को ट्रैवल कर सकते हैं। इसमें कहा गया है elephants and jeeps are no longer the only modes of regulated transport, कि पहले सिर्फ एलिफेंट्स और जीप्स के द्वारा ही आप क्या कहते हैं काजीरंगा घूम सकते थे, काजीरंगा नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व, लेकिन अब यहाँ पे पार्क को अलाउ कर दिया गया है एक्सप्लोर बाय बोट से भी एक्सप्लोर कर सकते हैं, बाईसाइकिल ट्रैक्स बनाए फाइनलाइज किए जा रहे हैं, आप वहाँ पे ट्रैकिंग पे भी जा सकते हैं। जो नई एक्टिविटीज़ शुरू की गई हैं ये बाईसाइकिल, बोट और जो ट्रैकिंग की, वो 1302 स्क्वायर किलोमीटर जो है एरिया वहाँ पे शुरू की गई है। और जो काजीरंगा का कोर एरिया है 482 स्क्वायर किलोमीटर, उसमें नहीं है ये एक्टिविटीज़, क्योंकि जो कोर एरिया है वो मिड ऑफ द जंगल, mid of the national park में, जहाँ पर बोट से नहीं जा सकते, ना बाईसाइकिल ट्रैक है वहाँ पे, जिससे वहाँ पे चलाने में दिक्कत हो सकती है। ट्रैकिंग की सुविधा शायद वहाँ पे शुरू हो जाए, लेकिन अभी ये दो एक्टिविटी शुरू नहीं हुई है। तो वहाँ पे सिर्फ एलिफेंट और जो जीप्स होती हैं वहीं से उसी से जाया जा सकता है कोर एरिया में। A couple of unused buildings जो कंस्ट्रक्टेड थी 1980 वर्क्स के लिए, जो कालिया भोमरा ब्रिज था वहाँ पे रिवर ब्रह्मपुत्र के west of the boating point जहाँ पे है, उसको अब बीट ऑफिस में कन्वर्ट कर दिया गया है। और वहाँ जो पार्क अथॉरिटीज़ थी उन्होंने जो अबेंडेंट फेरी थी जिसको इनोवेट करके रेनोवेट करके उसे एक सेल्फी पॉइंट की तरह बनाया। तो जो वहाँ पे ओल्ड ओल्ड बिल्डिंग्स थी उसको नए तरह से बीट ऑफिस जैसे बना दिया, जो ब्रिज के लिए वर्क के लिए यूज़ की गई थी बिल्डिंग। तो इस तरह से कई जो पुरानी बिल्डिंग्स थी उनको कन्वर्ट किया गया है। तो हम लोग देख लेते हैं, इसमें आता है Kaziranga national park, Kaziranga national park और टाइगर रिजर्व, इसको हम लोग अलग से देख लेते हैं।
काजीरंगा नेशनल पार्क, इसका 430 square kilometre area sprinkled with elephant grass meadow है, कहते हैं स्वैम्पी लैंगून्स, डेंस फॉरेस्ट है और लगभग 2200 इंडियन वन हॉर्न राइनोसोर्स है। अप्रॉक्सीमेटली अप्रॉक्स लगभग two third of the total world population जो वन हॉर्न राइनोसोर्स की है वो यहाँ पे पाई जाती है। इसे 1908 में बनाया गया था रिकमेंडेशन पे मैरी कर्जन के, और इसे edge of the eastern Himalaya पे बनाया गया था, बायोडाइवर्सिटी जो हॉटस्पॉट्स हैं गोलाघाट और नागांव डिस्ट्रिक्ट आसाम के वहाँ पे। हमने 1985 में देखा कि, कि इस पार्क को वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया गया यूनेस्को के द्वारा। इसमें कई ग्रेटर वन हॉर्न राइनोसोर्स के क्या कहते हैं ये पार्क एक एज अ ब्रीडिंग ग्राउंड भी क्या कहते हैं elephants, wild water buffalo, swamp deer के लिए था। ओवर द टाइम हमने देखा कि इसकी टाइगर पॉपुलेशन भी बढ़ी काजीरंगा में, जिसके कारण इसे टाइगर रिजर्व भी 2006 में डिक्लेयर कर दिया गया। The park has successfully manage to grow the population की धीरे धीरे इसमें पॉपुलेशन भी बढ़ी है ग्रेटर वन हॉर्न राइनोसोर्स की, जो एक इंडेंजर स्पीशीज जो बाकी जगह एरिया में, बाकी कंट्रीज़ में भी, कई कंट्रीज ऐसी भी हैं जहाँ पे एक भी वन हॉर्न राइनोसोर्स नहीं है। तो यहाँ पे two third of the total world population जो वन हॉर्न राइनोसोर्स की है वो यहाँ पे पाई जाती है। ड्यू टू क्या कहते हैं कुंभी एक इंडियन गूसबेरी और जो कॉटन ट्री, एलिफेंट एप्पल है वो सब फेमस ट्रीज है इस पार्क के। वन हॉर्न राइनोसोर्स के बारे में देख लेते हैं, वन हॉर्न राइनोसोर्स के बारे में देख लेते हैं। इसे क्या कहते हैं इंडियन राइनोसोर्स जो होते हैं राइनोसोरस यूनिकॉर्निस, इन्हें ग्रेटर वन हॉर्न राइनोसोर्स कहा जाता है और इन्हें क्या कहते हैं एशियन वन हॉर्न राइनोसोर्स, और ये राइनोसेरोटाइड फैमिली से बिलोंग करते हैं। इन्हें family found in parts of northern eastern India जो पड़ता है वहाँ पे ये पाए जाते हैं, जैसे protected areas of Terai of Nepal है, और इसके मेनली जो फुट हिल्स ऑफ हिमालय है वहाँ पे पाए जाते हैं। इनका मैं जो वेट होता है लगभग 2260 से 3000 किलो के बीच में होता है। और ये जो क्या कहते हैं राइनोसोर्स होते हैं उनकी speed up to 55 kilometre per hour छोटे पीरियड ऑफ टाइम के लिए, और एक एक्सीलेंट स्विमर भी होते हैं, बहुत अच्छी स्विम भी कर लेते हैं पानी में। इनकी जो हियरिंग की सेंसेस होती है बहुत अच्छी होती है, ले हियरिंग और स्मेल की सेंसेस इनकी बहुत अच्छी होती है, लेकिन जो आई साइट होती है इनको देखने में दिक्कत होती है, इनकी पुअर आई साइट होती है। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ आती है dense fog in city causes low visibility, traffic snarls, air quality index in very poor category. की दिल्ली में फिर से डेंस फॉग हो गया है, काफ़ी ज़्यादा कोहरा बढ़ गया धीरे धीरे, जिसके कारण विजिबिलिटी बिल्कुल लो हो गई है, जिसके कारण ट्रैफिक में काफ़ी दिक्कतें हो रही हैं, जिससे एक्सीडेंट के चांसेस बढ़ जाते हैं और ट्रैफिक जो ट्रैफिक कंडीशंस होती हैं सिटी में वो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। इसीलिए हमारी जो नेशनल कैपिटल दिल्ली है वहाँ पे दिक्कतें हो रही हैं। और फिर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो भी क्या कहते हैं वेरी पुअर कैटेगरी में अभी भी है, तो इम्प्रूव अभी नहीं किया है, क्या कहते हैं ठंडी आने पे भी, तो वो सोचने की बात है। तो हम लोग देख लेते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स को अलग से।
एयर क्वालिटी इंडेक्स, ये इंडेक्स है जो रिपोर्ट करता है डेली एयर क्वालिटी को। ये आठ मेजर एयर पॉल्यूटेंट्स हैं जिनको ये मेजर करता है। Ground level ozone, P M ten, P M two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ammonia, lead. और जो ग्राउंड लेवल ओजोन और एयरबॉर्न पार्टिकल्स होते हैं वो मेजर एयर पॉल्यूटेंट्स होते हैं जो सबसे बड़ा थ्रेट है ह्यूमन हेल्थ के लिए इंडिया में। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ आती है, over fifteen percent man consume alcohol in dry state of Bihar says N F H S. कि जो latest national family health survey five हुआ है, जो रिपोर्ट है 2019-20 की, जिसमें माना गया है, जो अभी 12 दिसंबर को रिवील गई, जिसमें माना गया कि fifteen five, fifteen point five percent of man above fifteen years of age होते हैं वो अल्कोहल को कंज्यूम करते हैं बिहार में। जहाँ पे ड्राई बिहार जिसे कहा जाता है, जहाँ पे अल्कोहल परमिशन है ही नहीं, वहाँ पे भी 15.5% ऐसे मैन हैं जो क्या कहते हैं अल्कोहल को कंज्यूम करते हैं। इसमें यह भी माना गया कि 77% women in Bihar have their own bank account and over fifteen one percent of them use mobile phone. क्या कहते हैं फिफ्टीन वन परसेंट से जो वुमेन्स हैं वो सिर्फ मोबाइल फ़ोन यूज़ करती हैं। ये जो रिपोर्ट थी ये थी 9 जुलाई 2019 से फरवरी 2 2020 तक, और इसे इंफॉर्मेशन गैदर की गई thirty five thousand eight hundred thirty four household से और forty two thousand four hundred eighty three women और four thousand eight hundred ninety seven men से। तो इसमें एक इंटरेस्टिंग बात यह है, क्या कहते हैं, जहाँ पे ड्राई स्टेट जिसे कहा जाता है, जहाँ पे क्या कहते हैं अलाउ ही नहीं है अल्कोहल होना या रखना या बेचना, तो वहाँ पे भी fifteen point five man percent man ऐसे हैं जो कंज्यूम करते हैं अल्कोहल, तो वो सोचने की बात है। तो हम लोग देख लेते हैं इसको नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे को। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो एन एफ एच एस आता है, इसको क्या होता है ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, ये एक large scale multi round survey है जो कंडक्ट किया जाता है representative sample of household throughout India. ये एक कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट है International Institute of Population Sciences Mumbai, India और macro Calverton Maryland U S A, East West Center Honolulu Hawaii U S A. तो ये जो अलग अलग इंस्टीट्यूशंस हैं उनका एक कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट है। इसे डेजिग्नेट किया गया था I I P S as nodal agency द्वारा, इसे एक as a coordination and technical guidance for the N F H S को। ये फंडेड किया जाता है United State Agency for International Development के द्वारा with supplementary support United Nation Children Fund के द्वारा। जो first national family health survey हुआ था वो 1992 से 1993 के बीच में हुआ था। ये जो सर्वे था वो कलेक्ट करता था जो इंफॉर्मेशन पॉपुलेशन के बारे में, हेल्थ, न्यूट्रिशन के बारे में, और मोर एम्फोसिस एम्फेसिस करता था वुमेन और यंग चिल्ड्रन के ऊपर। ये जो एन एफ एच टू था वो 1998 से 1999 के बीच में हुआ। फिर थ्री हुआ N F H S three, national family health survey three दो हज़ार पाँच से दो हज़ार छः के बीच में उनतीस स्टेट्स में हुआ था। फिर fourth national family health survey हुआ था 2014 से 15 के बीच में। तो अब जाके जो क्या कहते हैं अभी आया है 12 दिसंबर को एन एच ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव था, जिसमें क्या कहते हैं ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई थी। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं।
आज का पहला एडिटोरियल आता है डेंजरस इम्पेस। इसमें बात की गई है peace on the border is important for all aspects of India's relation with China, कि जो एल ए सी पे जो कहते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे जो दिक्कत चल रही थी उसमें अगर शांति आएगी, पीस अगर बॉर्डर पे रहेगा तो वो इंडिया के रिलेशन चाइना के साथ अच्छे होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो इस पूरे एडिटोरियल में यही बात की गई। जैसे हमने देखा कि विंटर आ चुका है लद्दाख में और इंडिया का जो रिलेशन है चाइना के साथ अभी भी कहते हैं उसी तरह है कि लास्ट राउंड ऑफ टॉक्स चल रही है, दोनों के कॉप्स कमांडर टॉक्स चल रही है। तो जो डिसएंगेजमेंट हुआ था लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में एल ए सी में, उसके बाद जो स्टेटस को की बात की गई कि फिर से जो पुरानी कंडीशंस थी उनको फिर से लाया जाए, तो जिस पर एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर ने भी कहा कि मोस्ट डिफिकल्ट फेज इस वक्त चल रहा है, तीस से चालीस साल पहले जो कंडीशन थी फिर से वैसी बन गई है चाइना के साथ। तो चाइना के साथ रिलेशन जो पहले था फिर से उसको बनाए रखने के लिए क्या कहते हैं ज़रूरी है कि एक तरह से हमें जो बातें हो रही हैं उनमें एक रिजोल्यूशन, दोनों को एक कंक्लूजन ढूंढना होगा, तभी जो इंडिया का रिलेशन चाइना के साथ है वो जो नॉर्मल पहले था फिर से वही कंडीशन आ पाएगी। जो हम इसमें ये भी लिखा है एक शार्प एक्सचेंज देखा जा सकता है लास्ट वीक, जिसमें माना गया कि एक पैरेलल स्टेट ऑफ रिलेशन है दोनों के बीच में, जिसमें इंडिया ने पूरी तरह से क्लियर कर दिया कि वो बॉर्डर पे पीस चाहता है और वो जल्दी ही चाहता है कि वो उसको बॉर्डर पीस पे बॉर्डर आए। तो इसमें ये भी लिखा है कि पीस बॉर्डर पे पीस आने के लिए एक जो रिलेशनशिप है चाइना के साथ उसको इम्प्रूव करना पड़ेगा। जिससे हमने देखा कि कई ट्रेड्स में ग्रोइंग लिंक्स हैं दोनों की फील्ड्स में, जैसे इन्वेस्टमेंट्स एंड एजुकेशन में। ट्रांसपेरेंसी भी होना चाहिए, क्या कहते हैं कि जो बॉर्डर सिचुएशन है उसके बारे में पब्लिक को भी अवेयर होना चाहिए कि क्या कंडीशन चल रही है, और जो state of the border relationship है चाइना के साथ उसके बारे में भी एक तरह से एक प्रेसिडेंस होना चाहिए ऑप्टिक्स एंड पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी के द्वारा। तो एक तरह से पूरी तरह से जो ट्रांसपेरेंट वे में जो बातें होती हैं कि पब्लिक को भी अवेयर होना चाहिए कि क्या कंडीशन बॉर्डर पे सिचुएशन कैसी है, कोई रिस्क वाली तो नहीं है, तो उसके बारे में अगर एट रिस्क है बॉर्डर सिचुएशन तो लोगों को भी पता होना चाहिए। तो इसमें ये भी बात की गई कि ट्रांसपेरेंसी की बात की गई। चलिए अगला एडिटोरियल देखते हैं। अगला एडिटोरियल आता है a sector that needs to be nurse back to health. किसमें बताया गया है कि जो नर्सिंग एजुकेशन इन इंडिया है वो बहुत ज़्यादा poor quality of training, inequitable distribution और जो नॉन स्टैंडर्डाइज्ड प्रैक्टिसेस होती हैं उनके कारण काफ़ी ज़्यादा पुअर ट्रेनिंग है नर्सेस की। जिसमें माना गया कि जो ईयर 2020 था उसने international year of the nurse and the midwife मनाया, जिसमें जो नर्सेज और मिडवाइफ्स थी उनको एक तरह से यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज इंडिया में मिला।
इंडिया के हमने देखा है कि जो वर्क फोर्स है इंडिया की नर्सिंग में वो two third of health work force है, जिसका रेशियो 1.7 नर्सेज है पर थाउजेंड पॉपुलेशन, लगभग डेढ़ नर्सेज हज़ार पॉपुलेशन पे। तो काफ़ी गंभीर बात है कि इतनी कम नर्सेज। तो जो नर्सिंग कोर्सेज होते हैं उनमें पुअर ट्रेनिंग के कारण कि कुछ लोग ट्रेनिंग कर लेते हैं फिर प्रैक्टिसेस नहीं करते हैं, सिर्फ कुछ लोग जॉब्स के लिए कुछ लोग कर लेते हैं बस। तो इस तरह की कई कंडीशन है जिनके कारण इतनी कम नर्सेज है। इसमें यह भी लिखा है कि हमने देखा है कि जो पुअर क्वालिटी ऑफ ट्रेनिंग है, इनइक्विटेबल क्या कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन है, नॉन स्टैंडर्डाइज प्रैक्टिसेस है, जिनके कारण ये दिक्कतें हैं देखी गई। इसमें यह भी लिखा है जो करंट नर्सिंग एजुकेशन है वो पूरी तरह से आउटडेटेड है और पूरी तरह से जो प्रैक्टिस नीड्स हैं वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है। इसमें ये भी लिखा है कि जहाँ पे इनसफिशिएंट पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज हैं, जहाँ जो डेवलप करें स्किल्स स्पेशलिटीज़, क्या कहते हैं कि नर्सिंग में भी स्पेशलिटीज़ होनी चाहिए जिसको क्या कहते हैं वो डेवलप करें, वो ज़्यादा इस वक्त ज़रूरी है। इसमें ये भी लिखा है कि मल्टीपल एंट्री पॉइंट्स हमने देखे हैं नर्सिंग कोर्सेज में और एक लैक देखा गया है integration of the diploma and degree courses में। तो इसमें यही बात पूरे में यही की गई। तो इसमें पूरे में यही बात की गई है, जैसे हमने देखा है कि जो फर्दर द फैकल्टी पोजीशन जो इस वक्त वेकेंट है नर्सिंग कॉलेज और स्कूल्स में वो लगभग छियासी परसेंट से अस्सी परसेंट है। और जो नर्सेज इन इंडिया हैं उनको नो गाइडलाइंस है कि कहते हैं प्रैक्टिस कैसी करनी है और कोई प्रेस्क्राइब स्टैंडर्ड्स भी नहीं है उनके केयर के लिए। क्या कहते हैं डेंजर पेशेंट की सेफ्टी के लिए हमेशा डेंजर रहता है कि उनकी जो पुअर ट्रेनिंग है उसके कारण उन क्या कहते हैं किसी पेशेंट की हेल्थ डेंजर में ना चली जाए। तो पहले जो न्यू क्या कहते हैं जो नए नए नर्स ज्वाइन करते हैं किसी भी हॉस्पिटल्स में, उनको पहले क्या कहते हैं जो और नर्सेस होते हैं उनके साथ मिल के देखने को कहा जाता है कि आप देखें, उसके बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है वो प्रोटेक्ट करता है rights and safety of patient को as consumers और holds only the doctor and the hospital liable for medical legal issues. क्या कहते हैं कि अगर कोई भी कंज्यूम पेशेंट को दिक्कत होती है तो उस पर हॉस्पिटल्स और क्या कहते हैं डॉक्टर रिस्पॉन्सिबल होता है। नर्सेस एक तरह से पूरी तरह से इस क्या कहते हैं एक्ट से बाहर होती है। जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है ये पूरी तरह से कहता है कि हॉस्पिटल और डॉक्टर ही से उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है किसी भी पेशेंट की हेल्थ के लिए। तो इसमें ये भी कहा गया जो Indian nursing council act of 1947 था जिसे मस्ट बी अमेंडेड, कि जो एक्सप्लिसिटली स्टेट क्लियर करता है कि norms for serving and patient care, कि कैसे सर्व करना है किसी पेशेंट को और कैसे केयर प्रोवाइड करनी है, और वो फिक्स करता है नर्स टू पेशेंट रेशियो को भी, स्टाफिंग नॉर्म्स को भी और सैलरीज को वो फिक्स करता है। तो इसमें पूरे एडिटोरियल में नर्सेस के बारे में बात की गई है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो होती है प्राइवेट नर्सिंग स्कूल्स के बीच में और पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ के बीच में, उसके बारे में ये बात की गई। तो पूरे एडिटोरियल में नर्सिंग के ऊपर ही बात की गई है।
कि नर्सेज कम है, इस ये सब बात इसमें की गई। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ आती है slow down in loan sanction to struggling firms कि क्या कहते हैं लोन जो सैंक्शन होते थे काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन किए इस वक्त, जो स्ट्रगलिंग फर्म्स को लोन्स प्रोवाइड होते थे वो काफ़ी कम हुए। तो इसमें लिखा है इन द फर्स्ट थ्री मंथ्स हमने देखा जो emerging emergency credit line guarantee scheme है उसने लोन सैंक्शन किए लगभग 1.86 लाख करोड़ के, ऑफ विच जो 1.32 लाख करोड़ थे वो डिसबर्स किए गए 27.09 लाख बोरोवर्स को। तो काफ़ी लेस अमाउंट ऑफ क्या कहते हैं देखा गया बाई सितंबर 29 ये रिपोर्ट है, जिसमें माना गया कि काफ़ी कम लोन क्या कहते हैं सैंक्शन किए गए हैं जो स्ट्रगलिंग फर्म्स है, जो नए नए फर्म्स हैं उनको। तो इसमें पूरे में यही बात की गई है कि लोन सैंक्शन पे बात की गई है। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ आती है कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर की पॉइंट्स इन मोदी हसीना के समिट। जो मोदी हसीना समिट हुआ, क्या कहते हैं जो बांग्लादेश की प्रेसिडेंट है और जो हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं, जिन दोनों के बीच में हुआ, जिसमें एक कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के बारे में बात की गई, जो एक रिजर्वेशन होगा 12 किलोमीटर चिल्हाती से हल्दीबार हल्दीबारी रेल लिंक जो होगा 55 साल पहले जो आफ्टर 55 ईयर्स वो हाईलाइट किया गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा और जो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना दोनों के बीच में एक वर्चुअल बायलैटरल समिट हुई ऑन दिसंबर 17 होगी, जिसमें क्या कहते हैं ये बात होगी क्या कहते हैं कि जिसमें ढाका और दिल्ली के बीच में, जिसमें ये प्रोजेक्ट के बारे में बात की जाएगी जो कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स हैं। ये दोनों लीडर्स के बीच में एक वर्चुअल मीटिंग होने वाली है 17 दिसंबर को, तो देखना है कि क्या रिजल्ट आता है। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ आती है virus RNA found in sewage sample says ICMR study. एक वायरस आरएनए फाउंड हुआ है सीवेज सैंपल्स में भी, जो इनेबल करता है water surveillance to monitor virus activity की वाटर सर्विलेंस में की मॉनिटर किया जाए वायरस एक्टिविटी को भी, ऐसे इसमें बात की गई है। तो इसमें इंपॉर्टेंट आता है आईसीएमआर, इसको हम लोग अलग से देख लेते हैं। आईसीएमआर आईसीएमआर एक एपेक्स बॉडी है जो देखती है formulation, coordination and promotion of biomedical research को, और ये वन ऑफ द ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट मेडिकल रिसर्च बॉडीज है वर्ल्ड की। इसे फंड की जाती है government of India through department of health research, ministry of health and family welfare के द्वारा। आईसीएमआर में 26 नेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जो जैसे health topics like tuberculosis, leprosy, cholera, diarrhoeal diseases, viral diseases जैसे हो गई AIDS, malaria, kala-azar, vector control, nutrition, food and drugs, toxicology को, इनको सबको देखते हैं। ये जो काउंसिल है पूरी तरह से इसमें क्या कहते हैं छः रीजनल इंस्टीट्यूट्स भी होते हैं जो रीजनल हेल्थ प्रॉब्लम्स को देखते हैं, और जो काउंसिल जो नेशनल हेल्थ इंस्टीट्यूट्स होते हैं वो जो नेशनल हेल्थ प्रॉब्लम चल रही होती है जैसे इस वक्त कोरोना है, तो उसके लिए वर्क करते हैं कि वायरस कंट्रोल को कैसे कंट्रोल किया जाए, कैसे वैक्सीन प्रोवाइड होगी लोगों को, वैक्सीन के लिए डेवलपमेंट के लिए पूरे रिस्पॉन्सिबल यही होते हैं। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ आती है pandemic poverty spur child marriages in Madhya Pradesh. कि इस पेंडेमिक में और जो पेंडेमिक के कारण पॉवर्टी बढ़ी है, जिसमें देखा गया कि चाइल्ड मैरिजेस बहुत ज़्यादा बढ़ी है मध्य प्रदेश में।
इसमें देखा गया कि कोविड पेंडेमिक और वही बात की गई कि इस पेंडेमिक के कारण जो लोग गरीब और ज़्यादा गरीब हुए हैं तो उन्होंने चाइल्ड मैरिजेस बहुत ज़्यादा इस वक्त बढ़ी हैं मध्य प्रदेश स्टेट में, सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में बढ़ी ऐसा इसमें बताया गया। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगली न्यूज़ आती है China moon probe heads back to earth, कि जो चाइना का मून था उसको क्या कहते हैं वापस आ रहा है अर्थ, वो ऐसा थर्ड कंट्री बनेगा जो जिसने अपने लूनर सैंपल्स को वापस बुलाया हो, रिट्रीव बैक करवाया हो यूएस और रशिया के बाद। तो इसमें बात की गई है कि जो चाइनीज़ का स्पेस क्राफ्ट कैरिंग जो कैरी कर रहा था रॉक्स एंड सॉइल्स को फ्रॉम द मून, वो अपनी जर्नी बैक कर रहा है अर्थ पे। और ऑफिशियल्स ने ऐसा भी बताया, जो जिन्हुआ न्यूज़ एजेंसी रिपोर्ट है उसमें बताया गया कि China on course became the first country to successfully retrieve lunar samples since nineteen seventies, कि नाइनटीन सेवेंटी के बाद इंडिया पहला कंट्री होगा जिसने एक सक्सेसफुली वे में जो रिट्रीव कर लिया अपने लूनर सैंपल्स को, जो रॉक्स एंड सॉइल्स वो ला रहा होगा स्पेसक्राफ्ट उसको वापस अपने बिल्कुल सक्सेसफुली बुला लिया। तो इस न्यूज़ में यही बात की गई। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you very much. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और प्लीज़ लाइक बटन जरूर दबा दें। Thank you, thank you very much.